आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे IRFC स्टॉक को और साथ में ही इंडियन ऑयल को भी डिस्कस करेंगे। यहाँ देखेंगे तो जो रिजेक्शन था 36 का, उसके प्राइस से 33.55 दिख रहा है और मैक्सिमम आप मान करके चलिए कि 28-30 दिखेगा, इससे नीचे नहीं जाना चाहिए। और जो लॉन्ग टर्म निवेशक हैं उनको बिल्कुल परेशान नहीं होना है और बड़े टारगेट भी दिखेंगे, बड़े टारगेट इन द सेंस कि 50 प्लस तक के लेवल्स भी दिखेंगे, लेकिन शॉर्ट टर्म में थोड़ा पेनफुल हो सकता है, तो शॉर्ट टर्म के लिए बिल्कुल इग्नोर करेंगे। एपिसोड को आगे बढ़ाऊं इससे पहले I hope कि आपने प्रीमियम टेलीग्राम ज्वाइन कर लिया है। मार्केट साइंटिस्ट प्रीमियम के नाम से है, बिल्कुल फ्री है, एक्यूरेसी मोर देन 95% है। और साथ में ही आप अगर हमारे साथ ही ट्रेडिंग करना चाहते हैं कि नेक टू नेक सर आपके साथ ही क्या आप लेते बेचते हैं, तो फिर आप चाहे तो डिस्क्रिप्शन से अकाउंट ओपन कर लें और active trading community learning group में जोड़ दिया जाएगा। कुछ भी बड़े न्यूज़ नहीं दिखे हैं यहाँ, हालांकि डिलीवरी भी थोड़ा बहुत मिसिंग दिख रही है। और यहाँ टेक्निकल ट्रेंड देखेंगे तो अर्लियर जो ट्रेंड है वो तो काफ़ी पॉजिटिव था, लेकिन यहाँ भी थोड़ा बहुत पॉजिटिव दिख रहा है, लेकिन जो मार्केट के आउटलुक हैं वो थोड़ा वीक हैं और थोड़ा कॉशन बरतेंगे। एक रिजेक्शन के बाद भी देखेंगे तो काफ़ी कंसोलिडेट फॉर्म में है। इस समय 37 के आसपास के लेवल को रडार पे बनाए, इसके ब्रेकआउट के ऊपर ही ट्रेड लेंगे। इस समय आज देखेंगे तो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन IOCL के रिजल्ट आते हुए दिखे हैं। रिजल्ट काफ़ी आउटस्टैंडिंग रहे और मैं आपसे एक क्वेश्चन करूंगा कि आप ये बताएं कि डिविडेंड कितना मिला है, 50%, 75% और 100%, क्योंकि थोड़ा बहुत होमवर्क या फिर एनालिसिस आपके भी तो होने चाहिए। यहाँ इसके क्वार्टरली रिजल्ट को ही लेकर के नंबर आया और यहाँ देखेंगे तो जो प्रॉफिट है वो तो काफ़ी बेहतर दिखा है। इवन 400 480 करोड़ के जो, जो प्रॉफिट थे उसको कंपनी ने बीट करके ट्वेंटी, टेन थाउजेंड फिफ्टी एट करोड़, मतलब एक्सपोनेंशियल ग्रोथ, मतलब कितना बड़ा देखेंगे 500 के बिलो था और ये 10,000 को भी सरप्लस करते हुए दिखा है। इसके साथ ही देखें तो रेवेन्यू थोड़ा बहुत डाउन रहा है, लेकिन जो मार्जिन रहा वो 580 बेसिस पॉइंट से इंक्रीज होते हुए दिखा है। और ये जो कारण गिरने का था वो रूस यूक्रेन की लड़ाई थी, शायद आपको याद नहीं हो। ईबीटा में भी एक्सपोनेंशियल ग्रोथ दिखा है। वैसे तो स्टॉक ऑलरेडी ट्रेंडिंग स्टॉक है, लेकिन यहाँ टेक्निकली देखेंगे तो जो रेजिस्टेंस हुआ करता था उसको ब्रेकआउट करा है। इस समय जो है 80, 82 का एक सपोर्ट होना चाहिए और इस लेवल को सस्टेन करता है तो नेक्स्ट जो है 98 से 120 तक के लेवल को भी अटेम्प्ट कर सकता है। और इस समय जो पीएसयू डिविडेंड वाले स्टॉक है वो बेहतर करते दिख रहे हैं।